Hi friends, welcome to the UPSC PCS forum. आज हम एंशिएंट हिस्ट्री में जो NCERT MCQ है उसमें sourcesofancienthistoryghatnachakraisraelgazamppsc का फिफ्टींथ नंबर क्वेश्चन से देखेंगे। और इसके पहले मैं आपको बोलूँगी प्लीज़ फ्रेंड्स, अगर आपने चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर शेयर एंड सब्सक्राइब करें। यहाँ पर हम NCERT का MCQ देख रहे हैं, ज्योग्राफी का मैंने डिटेल वीडियो बनाया हुआ है, घटना चक्र पे मैंने कंप्लीट किया हुआ है। तो अगर आपने ये सारा चीज़ नहीं देखा हुआ है तो जाके ज़रूर देखिए, बहुत अच्छे से आपकी कंसेप्ट की क्लैरिटी होगी। और NCERT पढ़ने का आपको आइडिया पता चलेगा कि NCERT पढ़ते कैसे हैं, NCERT में इंपॉर्टेंट क्या है, NCERT में हमें छोड़ना क्या है, ये सारी चीज़ की क्लैरिटी आपको इस वीडियो से मिलेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिफ्टींथ नंबर क्वेश्चन से। Consider the following statement. An epigraphist can decipher most inscription of the country up to the about 7th century AD if he had carefully learned Brahmi script. Kharosthi script was written from left to right and was prevalent in northwestern part of Indian subcontinent. तो हमें बताना है कि इनमें से कौन सा जो ऑप्शन है वो करेक्ट है। तो एपिग्राफिस्ट जो होते हैं वो क्या करते हैं, वो पिछले क्लास में हमने देखा था कि एपिग्राफिस्ट डिसिफर कर सकते हैं इंस्क्रिप्शन को up to seven century AD का, if he had carefully learn Brahmi. तो मेनली जो सेवन सेंचुरी एडी तक बहुत सारे जो इंस्क्रिप्शन हुआ करते थे वो कैसे हुआ करते थे, ब्राह्मी स्क्रिप्ट में। तो ऑप्शन नंबर ए तो हमारा करेक्ट हो गया। Kharosthi script was written from left to right. और नहीं, खरोष्ठी स्क्रिप्ट जो होता था वो लेफ्ट टू राइट नहीं लिखा जाता था, बल्कि राइट टू लेफ्ट लिखा जाता है, राइट टू लेफ्ट, ठीक है। जबकि यहाँ भी बोल रहा है लेफ्ट टू राइट, इसलिए हमारा जो ये ऑप्शन है वो इनकरेक्ट हो जाए। हाँ, ये नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में काफी फेमस था। मेनली जो अशोकन पीरियड के जो इंस्क्रिप्शंस होते हैं नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट के, वो हमें देखने को मिलते हैं किसमें, खरोष्ठी स्क्रिप्ट में। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा करेक्ट। देख लेते हैं इसका एक्सप्लेनेशन में। तो knowledge of Brahmi script is essential for the epigraphist to the decipher most of the inscription of the country up to the seventh century AD. तो जैसे क्वेश्चन में दिया हुआ है कि सेवन सेंचुरी एडी तक अगर आपको ब्राह्मी स्क्रिप्ट पता है तो आप सेवन सेंचुरी एडी तक के सारे इंस्क्रिप्शन को पढ़ सकते हैं, डेसिफर कर सकते हैं। स्क्रिप्ट जो है वो मेजर डायनेस्टीज का के द्वारा यूज की गई थी, इंक्लूडिंग अशोका के द्वारा। अशोका ने बहुत सारे इंस्क्रिप्शन बनवाए थे और इसे वो क्या करते थे, कम्युनिकेशन, ये एक कम्युनिकेशन का वे था राजा और प्रजा के बीच में, ठीक है। वो आदेश दिया करते थे, वो धम्मा का संदेश दिया करते थे इंस्क्रिप्शंस के द्वारा।
सेवन सेंचुरी के बाद there were strong regional variation in the script. और सेवन सेंचुरी के बाद क्या होता है, रीजनल वेरिएशन हो जाता है स्क्रिप्ट में। सेकेंड ऑप्शन इसलिए इनकरेक्ट है क्योंकि खरोष्ठी स्क्रिप्ट क्वेश्चन में दिया हुआ है लेफ्ट टू राइट लिखा जाता है, जबकि ये राइट टू लेफ्ट लिखा जाता है। और ये इस इंस्क्रिप्शन का यूज अशोका के द्वारा किया गया था नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट में, और later is was also use in Indo Greek और कुशानास के द्वारा भी यूज किया गया था। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा करेक्ट। सिक्सटीन्थ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। Consider the following statement regarding inscriptions in India. तो इंस्क्रिप्शंस के रिगार्डिंग क्या स्टेटमेंट यहाँ पे सही है? तो earliest inscription are found on the seals of Harappa belonging to 2500 BC. तो हाँ, अर्लीस्ट जो इंस्क्रिप्शंस है वो सील्स पे मिले हैं हमें हड़प्पा सिविलाइजेशन के। हम जब हड़प्पा सिविलाइजेशन पढ़ रहे थे तो हमने देखा था कि सील्स पे भी कुछ पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट प्रेजेंस है। ऑल दो हड़प्पा सिविलाइजेशन का जो सील्स है, जो इंस्क्रिप्शन है, हम उसको पढ़ नहीं पाए हैं, डेसिफर्ड नहीं कर पाए हैं। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा correct. Ashokan inscription were engraved in the Brahmi script which is written from left to right. तो जो ब्राह्मी स्क्रिप्ट थी वो रिटर्न लिखी जाती थी लेफ्ट से राइट, जबकि जो अभी हमने खरोष्ठी स्क्रिप्ट का देखा था वो राइट टू लेफ्ट लिखा जाता था, तो ध्यान रखेंगे। The oldest inscription deciphered so far were issued by the Harappan in India. मैंने बताया कि हड़प्पन इंस्क्रिप्शन जो है वो डेसिफर्ड नहीं किया गया। ऑप्शन नंबर थर्ड जो है वो इनकरेक्ट हो जाता है, और उसके थर्ड हो इनकरेक्ट होते ही हमारा बी, डी और सी जो है वो इनकरेक्ट हो जाता है। ऑप्शन नंबर ए हो जाता है करेक्ट। तो the earliest inscription are found on the seals of Harappa belonging to about 2500 BC. They have not been deciphered so far, और उनको अभी तक डेसिफर्ड नहीं किया गया और वो पिक्टोग्राफिक फॉर्म में लिखे गए हैं। अशोकन इंस्क्रिप्शन में जो ब्राह्मी स्क्रिप्ट थी उसको लिखी जाती थी लेफ्ट से राइट, जबकि जो ये खरोष्ठी स्क्रिप्ट थी वो लिखी जाती थी राइट टू लेफ्ट। ठीक है, और थर्ड जो है वो इनकरेक्ट है क्योंकि ओल्डेस्ट इंस्क्रिप्शन जो है जिसको अभी तक पढ़ा गया है वो है अशोकन इंस्क्रिप्शन। हड़प्पन इंस्क्रिप्शन को अभी तक नहीं पढ़ा गया है। सेवनटीन्थ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। The Girnar rock inscription states that repair of Sudarshan Lake was undertaken by the ruler of various dynasties of ancient India. The kings of which of the following dynasty were associated with Girnar rock inscriptions? तो गिरनार रॉक का जो इंस्क्रिप्शन है उसके अकॉर्डिंग वहाँ पे जो सुदर्शन लेक का फॉर्मेशन हुआ था वो सबसे पहले करवाया गया था किसके द्वारा? मौर्यंस के द्वारा करवाया गया था। मौर्यन में चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा करवाया गया था। उसके बाद उसको रिपेयर करवाया गया शक रूलर, शक रूलर के द्वारा करवाया गया, ठीक है। एंड then उसके बाद गुप्ता रूलर के द्वारा भी करवाया गया। तो शक रूलर में रुद्रदमन आते हैं जिनका नाम काफी फेमस है।
इस सुदर्शन लेक को रिपेयर करवाने। तो ऑप्शन नंबर हमारा वन टू थ्री जो हो जाएगा वो करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। तो king of Mauryan empire, Saka empire, Gupta empire associated है किससे? गिरनार इंस्क्रिप्शन से। ये इंस्क्रिप्शन मेंशन करता है कि जो सुदर्शन लेक है with embankment and water channel build किया गया था local governor during the ruler of during the rule of Mauryans, और मेनली कौन थे उस time? Chandragupta Maurya. However a terrible storm broke the embank, और एक स्टॉर्म आता है जिसकी वजह से वो एम्बैंकमेंट जो होता है उसका टूट जाता है और वाटर जो होती है लेक की वो बाहर आ जाती है। तब क्या होता है कि जो सकर रूलर होते हैं रुद्रदमन, वो क्या करते हैं, वो उस एरिया को रूल कर रहे होते हैं, तो वो क्या करते हैं उस लेक का रिपेयर करवाते हैं अपने रिसोर्सेज से बिना उसके ऊपर टैक्स लगाए हुए। उसके बाद फिफ्थ सेंचुरी मेंशन करते हैं कि जो गुप्ता रूलर होते हैं वो भी एक बार रिपेयर करवाते हैं। तो इस तरीके से कुछ और Kushana dynasty was associated with Rabatak inscription. Kushana dynasty जो इसमें ऑप्शन में दिया हुआ है वो एसोसिएटेड है रबातक इंस्क्रिप्शन। तो ऑप्शन नंबर हमारा वन टू थ्री यानी ए करेक्ट हो जाएगा। एटीन्थ नंबर क्वेश्चन देखते हैं, Allahabad inscription helped in historical reconstruction of empire of which of the following kingdoms empire of ancient medieval India. तो इलाहाबाद इंस्क्रिप्शन जो है वो किसके बारे में बताता है? तो ये है बताता है आपका मौर्यंस के बारे में, गुप्तास के बारे में और दिल्ली सल्तनत को नहीं मुगल एम्पायर को। तो वन टू और फोर ऑप्शन नंबर सी हो जाता है हमारा करेक्ट। इलाहाबाद इंस्क्रिप्शन हमें हेल्प करता है किसके किसके बारे में जानने में? मौर्यंस, गुप्ता और मुगल एम्पायर के, जिसको बोलते हैं प्रयाग प्रशस्ति भी बोलते हैं इलाहाबाद इंस्क्रिप्शन को। और ये कमीशन किया गया था ऑब्वियसली अशोका के द्वारा। इसके ऊपर यूलोजी जो है वो लिखा हुआ है समुद्रगुप्ता के बारे में, मतलब गुप्ता डायनेस्टी से, जिसको भारत का नेपोलियन भी कहा जाता है, and his exploits as king. It has also write about the Mughal emperor Jahangir. तो इलाहाबाद इंस्क्रिप्शन जिसको प्रयाग प्रशस्ति भी कहा जाता है, उसके ऊपर जो अशोका के द्वारा एस्टेब्लिश करवाया गया था उसके ऊपर यूलॉजी है किससे रिगार्डिंग? समुद्रगुप्ता से, जिसको भारत का नेपोलियन भी कहा जाता है, ये गुप्ता डायनेस्टी से बिलोंग करते हैं, और मुगल रूलर जहांगीर के बारे में भी लिखा हुआ है। तो ध्यान रखेंगे ऑप्शन नंबर हमारा करेक्ट हो जाएगा one two and four, option C correct हो जाएगा। नाइनटीन्थ नंबर क्वेश्चन देखते हैं, और nineteenth with reference to the limitation of inscription as a source of historical reconstruction which of the following statement are correct. तो लिमिटेशंस हमें बताना है कि इंस्क्रिप्शंस के लिमिटेशंस क्या थे एज ए सोर्स के बारे में, हिस्टोरिकल जो हम हिस्टोरिकल रिकंस्ट्रक्शन में हेल्प करता है ना इंस्क्रिप्शन, तो उसमें इसका क्या लिमिटेशंस है। तो इसके regarding the content of inscription only project the perspective of person who commission them. तो हाँ, ये जो था इंस्क्रिप्शन था वो जो कमीशन करवाता था वो उसके पर्सपेक्टिव ही तो यहाँ पे लिखी होती थी ना, कोई इंक्लूसिव पर्सपेक्टिव तो लिखी नहीं होती थी। तो ऑप्शन जो है वो फर्स्ट तो हमारा करेक्ट है।
Historic history regarding socio-cultural life of the common people is often missing in the inscription. तो इंस्क्रिप्शंस किसके द्वारा लगाया जाता था? जो वहाँ के राजा रूलिंग डायनेस्टीज होती थी वो लगवाती थी, और वो लगवाती थी तो वो सिर्फ अपने बारे में लिखवाती थी, अपनी अचीवमेंट्स के बारे में, अपने मतलब विक्ट्रीज के बारे में, आदेश के बारे में, ये सारी चीज़ों के बारे में, वो कॉमन मैन के बारे में कम लिखा करती थी। तो इस, इसलिए उस टाइम के कॉमन मैन के की कंडीशंस क्या थी, सोशियो इकोनॉमिक कंडीशन क्या थी, ये हमें पता नहीं चल पाता। As all of them are recorded on perishable material which provided scope for alteration. नहीं, हर चीज़ पेरिसेबल मटेरियल, इंस्क्रिप्शंस तो मेनली हमें स्टोन्स पे देखने को मिलते हैं, रॉक्स पे देखने को मिलते हैं। तो थर्ड नंबर जो है ऑप्शन हमारा इनकरेक्ट हो जाता है, सारे ही पेरिसेबल मटेरियल्स पे नहीं होते हैं। बहुत ध्यान रखना होता है आपको ऑप्शन में ऑल, एवरी, ईच, ओनली जैसे वर्ड्स को, ठीक है। तो फर्स्ट एंड सेकंड जो हो जाता है हमारा करेक्ट हो जाता है, थर्ड नंबर वो है वो इनकरेक्ट हो जाता है क्योंकि एक एक्सट्रीम वर्ड है, all of them are not on perishable materials. तो वन एंड टू जो होता है वो करेक्ट हो जाता है। रिगार्डिंग लिमिटेशंस ऑफ इंस्क्रिप्शन, जो हिस्टोरिकल रिकंस्ट्रक्शन के बारे में, मतलब हिस्टोरिकल रिकंस्ट्रक्शन करने में जो उनका लिमिटेशन दर्शाता है। तो पहला जैसे कि इंस्क्रिप्शन कमीशन जिनके द्वारा किया जाता है उनके पावर के बारे में, उनके प्रसिद्धि और उनके पर्सपेक्टिव, ये सारी चीज़ों की जानकारी हमें इंस्क्रिप्शन से मिलती है। लेकिन जो सोशियो कल्चरल लाइफ जो होती है कॉमन मैन की, उसकी जानकारी हमें नहीं मिलती है। और जो इंस्क्रिप्शन होते थे वो रिकॉर्ड किए नॉन पेरिसेबल मटेरियल्स जैसे कि स्टोन, मेटल, रॉक्स, इन सब चीज़ों पे। ओके, ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन देखते हैं, which of the following list correctly and choose the correct code. तो हमें बताना है कि कोड कौन किससे रिलेटेड है, और ये चैप्टर टू में दिया हुआ है क्लास ट्वेल्व का न्यू NCERT बुक में। तो टाइप्स ऑफ इंस्क्रिप्शन जैसे वोटिव, रॉयल, यूलॉजी और donative. Highlights the achievement of conqueror and ruler, gift of money and cattle by artisans, gift to religious institution, decree issued by the kings and princes. तो हमें बताना है कि कौन किससे रिलेटेड है। तो वोटिव जो है, वोटिव का मतलब होता है gifts made to religious institution. Royals का मतलब decree issued by the kings and princes, और जो मेनली अशोका के दौरान काफी देखा गया था, ठीक है। यूलॉजी का मतलब होता है highlights the achievements of conqueror and rulers. And donative का मतलब gifts of money and cattle by artisans and merchants. तो ऑप्शन नंबर डी जो हो जाएगा हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। Votive by the second century BC short votive inscription पाया जाता है। तो शॉर्ट वोटिव इंस्क्रिप्शन कब पाया जाता है? सेकेंड सेंचुरी बीसी तक। सेकेंड सेंचुरी बीसी तक क्या मिलता है? शॉर्ट सेंचुरी, मतलब ये शॉर्ट वोटिव। और वोटिव क्या होता है अभी हमने जस्ट देखा, वोटिव होता है Gift made to the religious institution. ठीक है, They tell us about people who lived in town, that is weaver, scribes, carpenters, potters, goldsmiths, back, blacksmiths, official, religious teachers, merchants and kings के बारे में। ठीक है, Royal inscription as evident from the name where the order and decree जो कि इशू किया जाता है in the form of inscription जो राजा के द्वारा इशू किया जाता था। यूलॉजी क्या करता था, वो यूलॉजी प्रेज करता था किंग्स और वॉरियर्स का इंस्क्रिप्शन पे, और मेनली वो एग्जैजरेट, अगर हम किसी का प्रेज करते हैं तो काफ़ी एग्जैजरेशन होता है, और मेनली वो तो राजा रहते हैं तो राजा का तो काफ़ी ही एग्जैजरेशन होगा। And tells about the exploits of the king. Donative क्या होता था, inscription है records of donation made by the women and men to religious institution. This people are mainly merchants and traders. अब हम देखेंगे लिटरेरी सोर्सेज के बारे में एंशिएंट हिस्ट्री की। तो ट्वेंटी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है, the ancient manuscript of India were written on which of the following materials. तो एंशिएंट जो मैन्युस्क्रिप्ट जो थी वो मेनली किस पे लिखी जाती थी, तो वो लिखी जाती थी बर्च बार्क पे, बर्च बार्क पे लिखी जाती थी। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा करेक्ट। तो एंशिएंट मैन्युस्क्रिप्ट जो कहाँ लिखी जाती थी, बर्च बार्क पे। और ऑल जो ancient Indians knew writing as early as 2500 BC, लेकिन जो most of the ancient manuscript जो मिलती है वो मिलती है older than fourth century AD के। ठीक है, have been found in the Central Asia. India में they were written on birch bark and palm leaves, जबकि सेंट्रल एशिया में वो लिखे जाते थे प्राकृत लैंग्वेज में and spread from India. Manuscript were also written in sheep leather और वुडन टैबलेट्स पे। तो वो लिखे किस पे जाते थे, सीप लेदर और वुडन टैबलेट्स पे। और ये मिले हमें कहाँ देखने मिलता है, सेंट्रल एशिया में। ट्वेंटी सेकेंड नंबर क्वेश्चन देखते हैं, in which of the following text of the list of sixteen great states of ancient India. अगर सिक्सटीन ग्रेट स्टेट्स जिसको हम बोलते थे सोलह महाजनपदास, और महाजन के पदास के बारे में मैंने क्वेश्चंस मतलब जो एमसीक्यूज है वो पहले ही डिस्कस कर लिए, तो अगर आपने नहीं देखा है तो जरूर जाके देखिए। तो कौन से टेक्स्ट में हमें सोलह महाजनपदास के बारे में जानकारी मिलती है, तो वो मिलती है हमें अंगुत्तर निकाय से, दीघ निकाय से एंड भगवती सूत्रा से। तो ऑप्शन नंबर टू, थ्री एंड फोर से मिलती है। ऑप्शन नंबर बी जो हो जाएगा वो करेक्ट हो जाएगा। जो बुद्धिस्ट टेक्स्ट है अंगुत्तर निकाय और दीघ निकाय से हमें किसकी जानकारी मिलती है, सोलह महाजन का। और भगवती सूत्र जो है वो जैनिज्म बुक्स है। तो this sixteen Mahajanapada occur around six hundred BC and six century BC हमें मेनली देखने को मिलता है, और इसको रेफर किया जाता है सेकेंड अर्बनाइजेशन। और इसके बारे में मैंने डिटेल वीडियो बनाया हुआ है, जाके देखिए एमसीक्यू का। तो सेकेंड अर्बनाइजेशन इसलिए कहा जाता है क्योंकि इंडस वैली सिविलाइजेशन जो था, हड़प्पन सिविलाइजेशन था, उसको फर्स्ट अर्बनाइजेशन कहा जाता है। और लिस्ट ऑफ सिक्सटीन महाजनपदा हमें जैन टेक्स्ट भगवती सूत्र में देखने को मिलता है, और जो बुद्धि टेक्स्ट होती है दीघ निकाय और अंगुत्तर निकाय में देखने को मिलता है। अर्थशास्त्र जो कि लिखा हुआ है कौटिल्य के द्वारा, वो इंफॉर्मेशन देता है पॉलिटी के बारे में। ध्यान में रखेंगे, नाम तो है इसका अर्थशास्त्र, लेकिन जानकारी मिलती है हमें पॉलिटी, पॉलिटिकल पीरियड के बारे में मौर्य टाइम्स का। तो ऑप्शन नंबर 2 3 4 जो हो जाएगा वो हमारा करेक्ट हो जाएगा, Anguttara Nikaya, Digha Nikaya and Bhagavati Sutra. Twenty third number question देखते हैं, the best example of the earliest history writing is provided in the Rajatarangini written by. तो राजतरंगिणी किसके द्वारा लिखा गया? तो वो लिखा गया कलहन के बारे में। राजतरंगिणी कलहन के बारे में लिखा गया। ऑप्शन नंबर ए हो जाता है हमारे करेक्ट। और the stream of the king was written by Kalhana in twelfth century AD. तो राजतरंगिणी का मतलब होता क्या है? मतलब होता है the stream of the kings. और वो लिखा गया था किसके द्वारा? कल्हना के द्वारा ट्वेल्थ सेंचुरी एडी में। और इसमें बायोग्राफी हमें मिलता है कश्मीर के जो किंग्स हैं उनके बारे में, ठीक है। ट्वेंटी फोर्थ नंबर क्वेश्चन देखते हैं, consider the following statement regarding Mahabharata. Mahabharata के रिगार्डिंग हमें बताना है कि क्या सही है, क्या सही है। तो it was compose by the sage Vyas and is older than Ramayana. तो ये तो बिल्कुल भी सही है कि हमारे दो एपिक्स हैं, दो इंपॉर्टेंट एपिक्स हैं, रामायण एंड महाभारत। और रामायण और महाभारत में जो सबसे पुराना है वो है महाभारत, ठीक। और ये लिखा गया था जो व्यास ऋषि है उनके द्वारा। तो ऑप्शन नंबर जो ए है वो करेक्ट हो जाता है। Originally it consisted 24,000 verses and was called as Jai Samhita. तो नहीं, ये जो ऑप्शन है वो इनकरेक्ट है क्योंकि ओरिजिनली जो है ये कंटेन करते हैं 8000 वर्सेस को, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो incorrect. Final compilation, compilation brought the verses 1 lakh which came to be known as Satsahasri Samhita. तो जब 1 लाख वर्सेस का कंपाइलेशन हो जाता है तो उसको बोलते हैं सतसहस्री। तो ऑप्शन नंबर 1 और 3 जो है वो करेक्ट हो जाता है, जो सेकंड है वो इनकरेक्ट हो जाता है क्योंकि 8000 वर्सेस को हम बोलते थे क्या, जय संहिता। तो देखते हैं जो टू एपिक्स है रामायण और Mahabharata seem to have been compiled around fourth century AD. तो फोर्थ सेंचुरी एडी के दौरान इसको कंपाइलेशन हुआ है मेनली। महाभारत लिखा गया है व्यास ऋषि के द्वारा और रिफ्लेक्ट करता है स्टेट अफेयर्स कब के टेंथ सेंचुरी बीसी से फोर्थ सेंचुरी एडी का। इसका फाइनल कंपाइलेशन होता है तो इसमें वर्सेस बनते हैं 1 लाख, जिसको कहा जाता है सतसहस्री संहिता। ट्वेंटी फिफ्थ नंबर क्वेश्चन देखते हैं, consider the following statement regarding Ramayana. तो रामायण के रिगार्डिंग हमें बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है।
पहला ऑप्शन है it was composed by the sage Valmiki and originally consisted six thousand verses. तो वो ये जो ऑप्शन है ये करेक्ट है। स्टार्टिंग में इसमें सिक्स थाउजेंड वर्सेस होते हैं, जबकि महाभारत में हमें देखने को मिला था कि एट थाउजेंड वर्सेस था उसमें, ठीक है, और उसको बोला जाता था Jaya Samhita. Contrary to Mahabharata it contains only narrative portion. तो नहीं, ऑप्शन ये जो है वो इनकरेक्ट है क्योंकि इसमें सिर्फ नरेटिव पोर्शन नहीं है, डिडक्टिव पोर्शन भी इसमें ऐड किया गया था। Third number, it composition was started in the fifth century BC and since it was pass through five stages. तो हाँ, इसका जो कंपोजिशन स्टार्ट हुआ था फिफ्थ सेंचुरी बीसी में हुआ था और ये पास हो गया फाइव स्टेजेस से। तो ऑप्शन नंबर वन एंड थ्री जो है वो करेक्ट हो जाता है, ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो इनकरेक्ट हो जाता है, ठीक है। तो इसमें स्टार्टिंग में कितने वर्सेस होते हैं, छह हजार वर्सेस होते हैं। वाल्मीकि के द्वारा ओरिजिनली इसको कंसिस्ट कंपोज किया गया था। फाइनल कंपोजिशन में इसमें चौबीस हजार वर्सेस हो जाते हैं। रामायण का कंपोजिशन जो है वो स्टार्ट होता है six century fifth century BC से और ये पास करता है फाइव स्टेजेस से। जो पांचवा स्टेज होता है वो ट्वेल्थ सेंचुरी एडी में होता है। रामायण में बाद में डिडेक्टिक पोर्शन को भी ऐड कर दिया जाता है। तो I hope आप लोगों को यहाँ तक अच्छा लगा। नेक्स्ट क्लास में हम ट्वेंटी सिक्स नंबर क्वेश्चन से पढ़ेंगे। I hope आप लोगों को अच्छा लगा। बाय।